अस्सलाम वालेकुम Pakistan, hope you are doing well. मैं हूं आपकी होस्ट निशा खान और आप देख रहे हैं आपका अपना show chit chat with Nisha Khan. जैसा कि आप लोगों को पता ही है, मेरे हर शो में एक डिफरेंट पर्सनालिटी मौजूद होती है। आज भी एक डिफरेंट पर्सनालिटी मौजूद है जिनका इंट्रो मैं इस तरह करवाती हूँ। बेसिकली एक पॉलिटिकल पर्सन है और अक्सर लोग समझते हैं कि एक पॉलिटिशियन की लाइफ बड़ी इजी होती है और बड़ी आसानी से वो इस प्लेटफॉर्म तक पहुँच जाते हैं, बट इट्स नॉट ईजी। हर हर प्लेटफॉर्म पे पहुंचने के लिए आपको बहुत मेहनत करनी पड़ती है, बहुत स्ट्रगल करनी पड़ती है। तो एक पॉलिटिकल लाइफ कैसी होती है और किस तरह वो यहाँ तक पहुँचते हैं, आज उनसे हम जानेंगे। और इसके अलावा माशाल्लाह सीनियर रहनुमा है पीपल पार्टी के, पीपल्स पार्टी के बेसिकली, और बेसिकली उनका नाम जो है मैं अभी आपको बताती हूँ। इसके अलावा वो और भी शोज़ में काफ़ी नज़र आ रहे होते हैं और मैं उनका थैंकफुल करूँगी कि उन्होंने हमारे शो के लिए टाइम निकाला। तो आज हमारे साथ मौजूद है one and only Naeem Awan. Hi Naeem, welcome to the show. कैसे हैं आप?
Thank you for आपने इनवाइट किया।
ऑल गुड, ठीक ठाक हैं?
Fine by the grace of Allah, what about you? आप कैसे हैं? ठीक हैं?
I am also good. अच्छा, सबसे पहले तो थैंक यू सो मच, आपने हमारे शो के लिए टाइम निकाला। ऑब्वियसली एक दिन में आप काफ़ी शोज कर रहे होते हैं, मैंने आपको देखा भी है डिफरेंट चैनल्स पे। तो how is manage for the time? इतना डिफ़िकल्ट टाइम होता है एक पॉलिटिशियन के लिए, आई कैन अंडरस्टैंड, बट हमारी आवाम जो है वो समझती ही नहीं है। वो समझती है कि एक पॉलिटिशियन की लाइफ जो होती है बड़ी आसान होती है और बड़ी ईजिली वो जी रहे होते हैं अपनी लाइफ में। तो कैसे मैनेज करते हैं, कैसे टाइम निकालते हैं अपने लिए, फैमिली के लिए?
देखिए, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एक ठाटे मारता हुआ समंदर है और इस समंदर के अंदर कोशिश ये रहती है कि जो ज़िम्मेदारियाँ पार्टी की, जो हमारी जो ऊपर बॉडीज़ हैं, जो हमारी ज़िम्मेदारी हैं, जो लोग हमें देते हैं, हर बंदा अपनी ज़िम्मेदारी अदा करता है।
हम्म
मेरी ज़िम्मेदारी है पार्टी का दिफा करना, पार्टी का मिशन, पार्टी का मंशूर और मौजूदा हालात जो सूरत हाल पाकिस्तान के अंदर, चाहे वो माशी सूरत हाल हो या कराची के अंदर जो है वो यहाँ अभी हालिया जो इलेक्शन होने वाले हैं या ज़िमनी इलेक्शन हो, जनरल इलेक्शन हो, वहाँ जहाँ पार्टी का दिफा करना पड़ता है वहाँ हमारी ज़िम्मेदारी होती है एज अ बहैसियत मीडिया रिप्रेजेंटेटिव।
ओके।
कोशिश रहती है कि पहुँचें, हर जगह पहुँचें जहाँ हमें लोग बुलाते हैं, चैनल बुलाते हैं, और कोशिश ये रहती है कि वहाँ तक अपना एक्सेस करें और आवाम को जो है वो बताएं कि सूरत हाल क्या है, क्योंकि इस वक्त आपके सामने ही पूरे पाकिस्तान की जो हालात हैं वो आपके सामने ही हैं।
हम्म
गुर्बत है, बेरोज़गारी है, महंगाई है, तो लोग सुनना चाहते हैं।
एग्जैक्टली। उस पे उस पे हम आएंगे नहीं, तो हम पहले आपकी लाइफ स्टाइल के बारे में जानेंगे। शुरू से शौक था एक पॉलिटिशियन बनने का या फिर कोई पॉलिटिकल बैकग्राउंड या फैमिली से कोई हो?
हाँ बिल्कुल ऐसा ही है, लाजमी सी बात है। फैमिली बैकग्राउंड जब था मेरा, मेरे खुद मेटरनल अंकल हैं, मेरे वालिद साहब, बड़ी उनकी अटैचमेंट रही सियासत के साथ और स्टूडेंट लाइफ के अंदर बड़ी कोशिश की कि जो वहाँ जो स्टूडेंट पढ़ते हैं उनके लिए कुछ ना कुछ जो है वसाइल यूनिवर्सिटी से, कॉलेजेस से निकाल के दें और बड़ी टफ ज़िंदगी जो है वो रहती है ख़ासतौर पे स्टूडेंट लाइफ के अंदर।
Exactly exactly.
तो फिर कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं कि अल्लाह पाक ने चुना होता है किस कुछ कामों के लिए, क्योंकि सियासत इबादत का नाम है और कोशिश ये रही कि हल्का अहबाब में जो लोग हैं, आपके आस पड़ोस में जो लोग हैं, जो दोस्त हैं, उनके लिए खैर ख्वाह रहें, उनकी मदद करें, कोशिश करें कि हर जगह उनके लिए वसाइल इकट्ठे करें। तो सियासत जब लाजमी सी बात है, जब आदमी इन होता है, कराची में पॉलिटिक्स करना आपको पता है आपके इल्म में कितना आसान बात नहीं है। कराची की सियासत बनिस्बत दीगर सूबों की सियासत टोटली डिफरेंस है। कराची में क्योंकि बात यह है कि यहाँ ऐसा भी वक्त रहा, ऐसा माहौल भी रहा कि मुझे याद है कि तीन साल तक तो मेरी अपनी फैमिली ने मुझसे जो है वो बाइकाट रखा, सोशल बाइकाट रखा और तीन साल मुझे पता है कि मैंने कैसे वो वक्त गुजारा। लेकिन जब उनको समझ आ गई कि इस आदमी ने सियासत करनी है, पॉलिटिक्स छोड़नी नहीं है, तो बहरहाल आखिरकार फिर हो ही जाता है, फिर मामला बन ही जाते हैं। और हमें बचपन में भी सुना था कि दुनिया में कामयाबी चाहती हो तो अलिफ बे पे भी यकीन रखो। जब बड़े हुए तो समझ आया कि अलिफ से आसिफ अली ज़रदारी है, अलिफ से आसफ़ा भुट्टो है, बे से बिलावल भुट्टो है, बे से बख्तावर भुट्टो है, बे से बेनज़ीर भुट्टो और पे से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी है। तो अलिफ बे पे यकीन करते हुए आज आपके सामने मौजूद हूँ।
ओके, अच्छा नहीं लोग अक्सर ये बात कहते हैं कि जैसे आपने बोला कि मेरे बाबा या मेरे फलां फलां पॉलिटिकल हैं, तो लोगों का मानना है, लोगों के माइंड में ये कि जिनके बैकग्राउंड होते हैं पॉलिटिक्स तो उनको बनी बनाई सियासत मिलती है। आपके साथ ऐसा कुछ हुआ? बनी बनाई मिली या उसके लिए स्ट्रगल किया, कॉलेज लाइफ में किया, यूनिवर्सिटी लाइफ में सियासत की?
नहीं आप देखें, किसी भी पार्टी के अंदर जो है मुख्तलिफ विंग्स होती हैं, मदर विंग भी होती है, फिर लेडीज़ विंग भी होती है, उलमा विंग भी होती है, लॉयर विंग भी होती है।
हम्म
यूथ जो होती है ना, वो यूथ विंग भी अपना अपना काम करती है। लाजमी सी बात है, हम यूथ के अंदर थे और अब भी कोशिश करते हैं कि जो हमारे साथ जो अटैच हमारे नौजवान हैं उनके लिए, उनके फलाह बहबूद के लिए और उनको अपना जो मिशन है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का जो मंशूर है, हमारा जो ऑब्जेक्टिव है, जो मिशन ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो मोहतरमा शहीद बेनज़ीर के हवाले करके गया था, मोहतरमा शहीद बेनज़ीर ने इस मुल्क की बका की और बात यह कि जंग लड़ते लड़ते अपनी शहादत जो है वो इस मुल्क के लिए जो है कुर्बान की। अब वही मिशन इस वक्त जो है वो बिलावल भुट्टो साहब के पास है।
एग्जैक्टली
तो बहैसियत लाजमी सी बात है, यूथ जो है वो पूरी दुनिया के अंदर अगर हिस्ट्री उठा लें, माजी उठा लें, इनकलाब यूथ ही लेकर आती है। तो बात यह कि जो हमारे साथ जो नौजवान हैं और जो हमारे साथ अटैच हैं, तो हर बंदे की ज़िम्मेदारी, जो मेरी ज़िम्मेदारी है बहैसियत पॉलिटिशियन में अपनी ज़िम्मेदारी अदा करता हूँ।
एग्जैक्टली
ज़रूरी नहीं है इसके लिए कि आपका बैकग्राउंड बड़ा हाई फाई हो, रिवो, we go, Prado गाड़ी हो, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अंदर ये माजी में, माजी से अब तक आप उठा लें, अगर कोई आगे गया है तो ऐसा नहीं कोई we go Revo वाला गया हो, वो गया तो अपनी एबिलिटी पे गया है, कोई विजडम हो, शार्प हो, एक्टिव हो, तो वो अपनी ज़िम्मेदारी को अदा करते हुए आगे निकला है।
हम्म
तो बहरहाल हम भी अपनी जगह मौजूद हैं। कोशिश रहती है कि जो पार्टी मिशन है उस पार्टी मिशन को चलाते हुए, बढ़ाते हुए आगे बढ़ें।
ओके, किस एज में कदम रखा पॉलिटिशियन पॉलिटिक्स लाइफ में?
तेरह चौदह साल मेरी एज थी, मैं उस वक्त सियासत से अटैच हुआ था। अब तो मोर देन थर्टी नाइन जो है वो अप्रॉक्सीमेटली मैं पहुँच गया हूँ।
Okay,
लेकिन तेरह साल का इस दरमियान जो अरसा गुज़रा, इस दरमियान
after a long time, काफ़ी टाइम दे दिया। शुरू से ही पार्टी ज्वाइन की है,
हाँ शुरू से पार्टी ज्वाइन की और जैसे
यही यही पीपल्स पार्टी ज्वाइन की है शुरू से।
शुरू से तो खैर बहरहाल ऐसा रहा कि कराची के अंदर लाजमी सी बात है, जो ज़रूरी नहीं है कि आपको कोई बैकग्राउंड चाहिए हो या आपको किसी झंडे की ज़रूरत हो। आपका मिशन ये होना चाहिए कि आपने खिदमत करनी है। तो खिदमत जब आदमी करता है तो ज़रूरी नहीं है कि उसको प्लेटफार्म की ज़रूरत हो, लेकिन ऐसा होता है कि आप सोचते हैं, समझते हैं और फैसला करते हैं कि मुझे कौन सा प्लेटफार्म जो है वो मैच करता है।
ओके
तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की एक माजी हिस्ट्री रही है, उन्होंने कुर्बानियाँ दी हैं पीपल्स पार्टी ने, चाहे वो ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो, मीर मुर्तज़ा भुट्टो, शाहनवाज भुट्टो, बेनज़ीर शहीद बेनज़ीर भुट्टो, तो उन्होंने इस मुल्क की बका की जंग लड़ते लड़ते जो है वो कुर्बानियाँ दी हैं। तो बहरहाल माजी जो हमारा था वो माजी कुछ और पॉलिटिक्स थी, माजी से लेकर अब जो पॉलिटिक्स है वो और है। पहले जो हम सियासत करते रहे हैं वो आज़ाद सियासत थी, उसके अंदर कोई रिस्ट्रिक्शंस नहीं थी, उसके अंदर ये था कि किसी की मदद करनी है तो उसकी मदद करनी करनी है, कोई वेलफेयर काम करना है तो वेलफेयर काम करनी करना है। लेकिन अब क्योंकि पार्टी ढांचे के अंदर मौजूद है तो पार्टी हमें खुद ऑन करती है, तो पार्टी ढांचे में रहते हुए बहुत सारी चीज़ें ऐसी हैं जिससे हम जो है वो जो है वो बॉर्डर क्रॉस नहीं कर सकते, उस बॉर्डर में रहते हुए हम अपना अपना काम करना होता है। तो जो लोग सियासत में आना चाहते हैं ज़रूरी नहीं है कि उनको जो है उनके पास बड़ा कुछ बैकग्राउंड होना चाहिए, बस मिशन होना चाहिए, खिदमत का मिशन होना चाहिए।
ओके, बस अपना अपना एम होना चाहिए कि मैंने
हाँ, खिदमत करने का मिशन होना चाहिए कि हमने खिदमत करनी है इस मुल्क के अंदर। लाजमी सी बात है, आप और हमने बढ़कर मिल के आगे बढ़ना है।
ओके
और बात यह कि हम आगे जब भी बढ़ सकते हैं जब मुल्क के अंदर हम कौम बनेंगे। जब तक हजूम रहेंगे कौम नहीं बनेंगे तो फिर बात यह कि कौमें खड़ी हो जाती हैं, हजूम बिखर जाता है, टूट जाता है, भाग जाता है, डर जाता है और कौम खड़ी हो जाती है।
ओके, तो जब आपने पॉलिटिक्स ज्वाइन किया तो क्या इश्यूज क्रिएट हुए हैं? क्या लगा कि आगे सरवाइव कर लूँगा, कर पाऊंगा? शुरू से जुनूनी था, क्रेज था कि मैं एक अच्छा पॉलिटिशियन बनूंगा, लोगों के लिए काम करूंगा।
बिल्कुल ऐसा ही है। और एक सोच थी, एक, एक हर आदमी की एक सोच होती है।
बचपन से रखा हुआ था ये माइंड में कि एक पॉलिटिशियन ही बनना है, या थोड़ा बड़े होकर मैं किसी को देख कर आया कोई कि यार मुझे भी बनना है पॉलिटिशियन,
नहीं, असल में कुछ हर इंसान के बचपन के ड्रीम्स अलग होते हैं। वक्त के साथ ज़रूरी नहीं कि इंसान वो ड्रीम पूरे करे अपने।
वो चेंज हो रहे होता है।
वक्त के साथ हर चीज़ जो है वो चेंज होना शुरू होती है। तो सियासत के अंदर अगर मेरे ख़ानदान में अगर पाँच हज़ार लोग हैं तो ज़रूरी नहीं पाँच हज़ार लोग सियासत में हों।
एग्जैक्टली
अगर मेरी पार्टी में अगर दो करोड़ लोग अगर मौजूद हैं, ज़रूरी नहीं कि वो टीवी टेलीविज़न पे बैठ के पार्टी का दिफा करें। तो बात यह कि कुछ कामों के लिए खुदा आपको चुनता है, अल्लाह पाक आपको चुनता है कि आपसे वो काम लेता है। तो मुझसे जो काम अल्लाह पाक ने इस पॉलिटिक्स के अंदर रहकर मैंने लोगों के लिए जो करना है, तो मुझसे अल्लाह पाक ने ये काम लेना है।
एग्जैक्टली
अगर आप अपनी जिम्मेदारियाँ बहैसियत होस्ट अदा कर रही हैं तो अल्लाह पाक ने आपसे ये जिम्मेदारी लेनी है। जो जिम्मेदारियाँ आपकी जिम्मेदारी आपको अल्लाह पाक ने दी है, हर आदमी दुआगो होता है कि आप आगे निकले, आगे चला जाए।
एग्जैक्टली
मैंने अपने उस्ताद से भी एक किया था, सियासी पॉलिटिशियन मेरा उस्ताद था, कि सियासत में एंड क्या है। सियासत में ऐसा है कि कभी एम पी ए बन जाऊँ, एम एन ए बन जाऊँ, सेनेटर बन जाऊँ या फिर गवर्नर या फिर प्रेसिडेंट या फिर पीएम बन जाऊँ, तो क्या एंड सियासत का ये?
हम्म।
तो मेरा सियासी उस्ताद ने कहा था इसको एंड नहीं कहते, सियासत में वो एक लकीर उठाओ, पेन उठाओ, ऊपर जाओ, फिर नीचे जाओ, फिर ऊपर जाओ, फिर नीचे जाओ, और करते करते जिग जेग बनाते बनाते आखिरकार पेपर ख़त्म हुआ। मैंने पूछा उस्ताद पेपर ख़त्म हो गया, तो उसने कहा सियासत के अंदर यही है जिसकी लकीर बड़ी है, आप कभी नीचे जाओगे, कभी डाउन होगे, कभी अप जाओगे। लेकिन मुझे याद है कि सियासत एक जो क्योंकि इबादत को सियासत कहते हैं, कराची जैसे शहर के अंदर यहाँ सियासत किसी फ्लैग को लेकर चलना 2018 से पहले अनपॉसिबल, अनलॉजिकल और जो है वो अनबिलीवेबल जो है वो बात होती थी। लेकिन अब अमन अमान कराची के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह नेशनल एक्शन प्लान के बाद, ज़र्ब ऑपरेशन के बाद, फिर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की बेहतरीन पॉलिसीज़ के साथ जो है वो कराची के अंदर जो अमन अमान की सूरत हाल ख़राब थी, जो बलूचिस्तान की सूरत हाल ख़राब थी, होता ये कि माँ बाप परेशान होते हैं, आपके जो आपके फैमिली में लोग परेशान होते हैं, कभी कोई इंसिडेंट हो जाए, कहीं फायरिंग हो जाए, तो माजी बड़ा ख़तरनाक हमारा गुजरा है।
हम्म।
माजी के अंदर हमें याद है कि हम कहीं फ्लैग लगाते थे, कहीं हम कहीं पेनाफ्लेक्स लगाते थे, तो हमें एक पार्टी के लोग पकड़ लेते थे, असले के ज़ोर पे हमें कहते थे यहाँ पेनाफ्लेक्स नहीं लगाओगे।
ये कब की बात बता रहे हैं आप?
ये सिर्फ मैं आपको 2013 की बात की पुरानी बातें बता रहा हूँ। कभी ऐसा भी वक्त था कि यहाँ पिस्तौल रख दिया, गन रख दिया, कलमा पढ़ लो, कलमा भी पढ़ लिया, वो कलमा भी पढ़ लिया, कलमा भी पढ़ लिया, किसी की आवाज़ आ गई।
एग्जैक्टली, बड़ा बड़ी दहशत थी बिल्कुल।
जब अल्लाह पाक ने जो ज़िंदगी दी है कि ये तो नईम भाई अपना ही आदमी है, अपना अच्छा दोस्त है, तो वो पिस्तौल यहाँ से निकल के नीचे चली गई। तो वो वक्त भी देखें, तो ऐसा वक्त भी हमने जो है इस कराची के अंदर फेस किया है।
ओहो, it's very dangerous.
लेकिन बात यह कि आप जब आप कुछ सोच के चल रहे होते हैं, किसी मिशन पर होते हैं, तो आपको ये चीज़ें मैं नहीं समझता कि जो खौफजदा होते हों या डरते हों। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अंदर जो हमारे जियाले हैं, जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जो जो जियालियाँ हैं, जिन्होंने कुर्बानियाँ दी हैं, जो आज तक डिसेबल हैं, जो सानिया अक्टूबर के अंदर जो कुछ मोहतरमा शहीद बेनज़ीर के काफ़िले के अंदर हुआ,
हम्म। और शुरू से सिंध पीपल्स पार्टी का ही रहा है, ये बात मैं भी जानती हूँ। और पीपल्स पार्टी ने वाकई बहुत काम किया है।
बिल्कुल उसमें
एक एक वक्त था और इनकी एक बोलती थी, तोती बोलती थी, अभी भी बोलती है, बट अभी थोड़े सिचुएशंस चेंज हो गए, लेकिन अभी भी और शुरू से लेकर अभी तक जो रहा है सिंध वो पीपल्स पार्टी का रहा है बेसिकली।
सिंध पूरा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी कर रहा है। लेकिन हमारे साथ ये ऐसा भी हुआ, मैं आपको बताऊं कि ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब ने जो कारनामे कर दिए थे इस मुल्क के अंदर, तो कुछ सोचें, कुछ साजिशें, कुछ मंसूबा साज लोग नहीं चाहते थे कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आगे निकले।
हाँ।
ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो ने बाकी जो काम किए किए, हमें याद है कि राजा बाज़ार में खड़े होके वाइट हाथ हाथी का नाम लेकर और ये कहे कि ये कौम घास खाएगी लेकिन एटम मंजूर बनाएगी।
ओके।
कायदियानियों को घर भेजकर, कायदियानियों को उनको एक दायरा कार में लाकर, बात ये है कि छोटी छोटा काम नहीं किया था। और फिर जो उनके साथ हुआ इस मुल्क ने देखा, आज उनकी कुर्बानियाँ, आज ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो के मकबरे पे दुनिया जाती है, लेकिन जिन लोगों ने उसको शहीद कराया, आप जाएँ तो वहाँ वहाँ जानवर भी उसकी कब्रों पे उनको नज़र, आपको नज़र नहीं आएंगे। तो ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो के बाद मोहतरमा शहीद बेनज़ीर भुट्टो ने आज आपके पास अगर जेब में आइडेंटिटी ये शनाख्ती कार्ड है तो ये भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का देन है।
अच्छा।
अगर वुमेन पुलिस स्टेशन हैं तो वो भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का देन है।
वो बिल्कुल।
अगर सी पे के तो वो भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का देन है। अगर मिसाइल टेक्नोलॉजी अगर ये मुल्क बन गया है तो वो भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का जो है वो दिया हुआ सब कुछ है। लेकिन हमारे ख़िलाफ़ शुरू से साजिशें होती रही हैं, हमेशा अदलिया का हथौड़ा, नेब की हथकड़ियाँ और मीडिया ट्रायल तो हमारा होता रहा।
एग्जैक्टली
ये तो सदाबहार चलता रहेगा। और कभी तो आपने देखा कि गले गोले गंडे वाले के अकाउंट से अरबों रुपये निकल के आ गए। हमारा भी सवाल है किधर के गोले गंडे वाले, तो ये चलता रहता है सियासत के अंदर।
एग्जैक्टली बट लोगों का ये मानना है कि अगर इनके पास शुरू से हमारा सिंध हाथ में रहा है पीपल्स पार्टी के, तो इन्होंने अब तक क्यों नहीं काम किया हमारे लिए? अवाम ये कहती है अक्सर।
देखिए, होता ये कि मैं आपको बताऊं, अगर पाकिस्तान जब बना था तो उस वक्त देखा गया था कि यहाँ कितनी कौमें हैं, तो उस वक्त एक चीज़ नोट कर दी गई। तो बड़ा सूबा जब देखा गया कि पंजाब ज़्यादा है तो पंजाब में से पे अलिफ से लकीर खींच के उसको दो लफ्ज़ दे दिए पे अलिफ। फिर देखा गया उस वक्त तो लाजमी सी बात है के पी के कश्मीर था, तो उस वक्त काफ से जो है ना कश्मीर दे दिया, सीन सेंटर में दिया और ते अलिफ नून तान दिया, क्योंकि बलूचिस्तान सबसे बड़ा सूबा था तो उसको बलूचिस्तान दिया।
हम्म exactly
पे अलिफ से पंजाब, काफ से कश्मीर, सीन से सिंध, ते अलिफ नून तान बलूचिस्तान, ये खूबसूरत हमारा पाकिस्तान दिया। लेकिन सेंटर में सिंध दिया। सिंध सबसे छोटा सूबा है। सिंध जितना छोटा सूबा है उतने ही ज़्यादा सिंध के साथ साजिशें होती रही हैं।
exactly
आज भी अगर आप में उठा लें, आप मेरे साथ कैमरा, तो पूरे पाकिस्तान को अगर गैस देता है तो वो ये सिंध देता है। आज ढेरकी जाएँ, घोटकी जाएँ, जहाँ से जो है गैस जो है वो रिड्यूस होता है। और सूरत हाल ये कि आप बराबर में गांव में जाएं तो वहाँ लोग लकड़ियों से खाना बनाते हैं। आज ये माजी रहा हमेशा, और ये हमेशा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के ख़िलाफ़ इसी तरीके से साजिशें करते रहे।
exactly I see
कभी आके जजीरों पे डाका मारने की कोशिश की कि सिंध के जो हमारे समंदर के जजीरे हैं, और कभी आके यहाँ आके पी आई ए को कंट्रोल करने की बातें की गई कि पी आई ए वफाकी हुकूमत की जो है वो हम उसके मातहत किसको हम लेके चले जाएंगे।
hmm
कभी आते हैं स्टील मिल के दस हज़ार से लोगों के ऊपर बेरोज़गार करते हैं, उनसे सब कुछ छीन लेते हैं।
exactly
कभी आते हैं हमारे बेहतरीन जिन्ना अस्पताल, कार्डियो अस्पताल को कंट्रोल करते हैं, ये हम अपने मातहत काम करेंगे। तो ये साजिशें पाकिस्तान के अंदर सिंध के ख़िलाफ़ होती रही हैं। अब कसूर क्या है हमारे सिंध में रहने वाले जो यहाँ मेहमान नवाज़ गैरतमंद जो हमारे सिंधी भाई हैं, जो उर्दू स्पीकिंग भाई हैं, वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के अलावा वोट नहीं देते। और अभी भी आप देख लें 2018 के इलेक्शन में तीन सूबों से इमरान खान को जो है वो वहाँ से अक्सरियत मिली, लेकिन सूबा सिंध में नहीं मिली।
अच्छा नईम साहब, हम यहाँ लेते हैं एक छोटा सा ब्रेक, यहीं से कंटिन्यू करेंगे। तो जी नाज़रीन, मिलते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद।
वेलकम बैक नाजरीन, और आप देख रहे हैं आपका अपना show chit chat with Nisha Khan और नईम साहब हमारे साथ मौजूद हैं, बेसिकली पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा हैं और उनसे हम कन्वर्सेशन कर रहे थे। तो जी नईम साहब वहीं से कंटिन्यू करेंगे जहां आप रुके थे।
देखिए, एक अल्लाह पाक ने बड़ा हम पे करम किया है। सिंध की जो ज़मीन है हमारे पास, जो औलिया कराम है, जो बुज़ुर्गान है, वो भी अल्हम्दुलिल्लाह की तारीख़ के अंदर पा, पा, पाकिस्तान की तारीख़ के अंदर सबसे ज़्यादा अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ सिंध के अंदर जो है वो मौजूद हैं।
हम्म।
फिर जितनी ज़रूरी ज़मीन इस वक्त सिंध के अंदर मौजूद है, ज़रूरी ज़मीन पूरे पाकिस्तान, पूरी दुनिया के अंदर यहाँ से एक्सपोर्ट जाती है यहाँ से, चाहे वो आम की हो, चाहे वो आलू की हो, चाहे वो टमाटर की हो, चाहे वो आपकी वेजिटेबल की हो।
एग्जैक्टली बिल्कुल। ऑल ओवर ऑल ओवर हम्म हम्म
तो सिंध ने बहुत कुछ दिया इस पाकिस्तान को। आज भी अगर मेरे साथ अगर थर कोल चली जाए, थर कोल में से एक हज़ार साठ मेगावाट बिजली ये सिंध निकाल के दे रहा है और यहाँ से बिजली भी निकली हुई फैसलाबाद आपका लाहौर उस पर चल रहा है।
हम्म
नेशनल ग्रांट सिस्टम के अंदर सिंध से निकली हुई बिजली पूरा पाकिस्तान चला रहा है। सिंध वो सूबा है आपका, सिंध का कैपिटल कराची, जो 72 परसेंट रेवेन्यू निकाल के देता है और 72 परसेंट रेवेन्यू के बाद यहाँ हमारे ख़िलाफ़ जो साजिशें होती हैं, कभी एक सौ बासठ रुपये का ऐलान होता है कि हम देंगे कराची को, हमने देख लिया, वो हम चांद पे ढूंढ रहे हैं एक सौ बासठ रुपये आएंगे हमारे जो है वो साबका वज़ीर आज़म की तरफ से।
हम्म
फिर ग्यारह सौ रुपये का ऐलान होता है कि हम ग्यारह सौ रुपये देंगे। फिर होता ही, मैं आपको बताऊं कि जितना बजट हमें दिया जाता है ना, उस बजट के अंदर हमने तरक्याती मामलात को भी देखना है, हमने जो है वो अस्पतालों के मामलात को भी देखना है, और इसी दरमियान हमने खुदा न खास्ता अल्लाह ना करे कोई नगानी आफात आ जाए, कोई आलमी वबा आ जाए, उनको भी फेस करना है। हमने इन चार सालों में, तीन सालों में तीन चीज़ें बड़े बुरे तरीके से फेस की। ख़ास तौर पर आपने देखा कि आज से साल पहले टडी दल आ गया, ज़मीनों पे जो हमारे काशी का जो जो किसान थे, जो हारी थे, वो बर्बाद हो गए।
हम्म सारे उसने वो खा लिए थे ना।
टड्डी दल ने तबाह बर्बाद कर दी सिंध की ज़मीन को। टड्डी दल में हमारा अरबों रुपए का हमारा तरक्याती बजट हमने रोका। हमने वफाक से रिक्वेस्ट की कि आप मेहरबानी करें, हमसे तावन करें, हमें आप कुछ ना दें, आप हमें वो जहाज़ दे दें जिस जहाज़ से हम स्प्रे कर सकें, स्प्रे भी हमारा होगा, आप वो जहाज़ दें जिस जहाज़ से हम स्प्रे कर सकें।
ओके
लेकिन बात यह है कि मैंने कहा ना, सिंध के साथ हमेशा इन्होंने रवैया जो रखा, सौतेली माल रखा, वो जहाज़ हमें नहीं मिले और दो फोकर जहाज़ हमें दिए, आगे सखर में खड़े हो गए, उसको हम धक्का लगाते रहे, वो स्टार्ट भी नहीं हुए, फिर आखिरकार वो स्प्रे हमें करना पड़ा। अभी हम उससे निकले नहीं थे, रिकॉर्ड पर रहा कि नब्बे साल का रिकॉर्ड दो साल पहले बारिश का इस कराची के अंदर जो कुछ हुआ, मीरपुर खास में, बदीन में, थर के अंदर, उमरकोट में डूब गया। उस वक्त भी हम देख रहे थे कि शायद वफाकी हुकूमत कोई बजट अनाउंस करेगी, कोई पैकेज अनाउंस करेगी, कोई पैकेज किसी किस्म का कुछ नहीं दिया गया। एक कराची डूबता हुआ कराची हमने बाहर निकाला, हमने सिंध को जो है वसाइल दिए। फिर उसके बाद हम उससे निकले नहीं थे, आपका जो है कोरोना वायरस, इस कोरोना वायरस जैसी वबा हमारे इस मुल्क के अंदर आई और सिंध के अंदर, कराची के अंदर पहला केस डायग्नोस हुआ।
आ, आपका अली नाम के लड़के का। और कराची ने, सिंध ने, कराची क्योंकि कैपिटल है, पूरे सिंध ने सबसे पहले कोरोना का जो है ना, कोरोना को फेस किया, या आइसोलेशन सेंटर तैयार किए, क्वारंटीन सेंटर तैयार किए, हमने पैरामेडिकल स्टाफ का अमला तैयार किया, डॉक्टर, माहिरीन, हमने सबसे पहले ऑपरेशन सिंध ने स्टार्ट किया।
Exactly.
उसमें अरबों रुपया लगा, लेकिन बात यह कि हमें एक रुपया डिस्प्रिन की गोली तक वफाकी हुकूमत ने दी। ये वो वसाइल है जो सिंध हुकूमत जो है वो अपने तरक्याती मनसूबों में से निकाल के लगाती है, देती है। लेकिन होता ये, मैं आपको बताऊं, जितना बजट आपको दिया जाता है उस बजट में नागहानी आफात, आलमी वबाओं के लिए एक मखसूस बजट रखा जाता है। अगर पच्चीस रुपये बजट रखा गया है तो नागहानी आफत दो सौ रुपये का नुकसान करके जाती है। एक्स्ट्रा कोई बजट नहीं होता, एक्स्ट्रा कोई प्लान्स नहीं होते। तो हमने बड़ा कुछ फेस किया, लेकिन आज भी अल्हम्दुलिल्लाह मैं प्राउड है कि कराची से कश्मीर तक हमारे पास निन्यानवे एम पी ए, निन्यानवे एम पी ए जो है वो अक्सरियत के साथ सिंध हुकूमत यहाँ मौजूद है। बाकी अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान के बेहतरीन अस्पताल इस कराची के अंदर एन एफ सी डी में चली जाएँ, आप जिन्ना में चली जाएँ, आप सिविल में चली जाएँ, जो कोलेशन में हमारे अस्पताल चलते हैं, कार्डियो चली जाएँ, इंडस चली जाएँ, जो दीगर शहरों से जो है वो दीगर सूबों से लोग अपने इलाजात कराने के लिए आते हैं। और भी हमें इस बात का प्राउड है, लोग हमें कहते हैं रोटी कपड़ा मकान आपका नारा आपने क्या दिया, तो हम बताते हैं कि रोटी कपड़ा मकान अगर हमारा नारा है तो हमें प्राउड है कि आज भी अगर पंजाब से अगर मालशी भी आता है तो इस कराची सिंध माँ धरती का रुख करता है, अगर कोई खानसामा भी आता है तो कराची का रुख करता है, अगर कोई गार्ड भी आता है, चौकीदार भी आता है तो वो भी इस कराची का रुख करता है। अगर पंजाब से आया हुआ ट्रांसपोर्टर हो या के पी से, के पी के से चाहे पराठे वाला हो, के पी के से आने वाला ट्रांसपोर्टर हो, के पी के से आना आने वाला कारपेट बेचने वाला इस कराची माँ धरती का जो है रुख करता है। बलूचिस्तान से आने वाले जो लोग हैं कराची के अंदर इस माँ धरती का रुख करते हैं। यही हमारा रोटी कपड़ा मकान है और रोटी कपड़ा मकान अपने वसाइल यहाँ से निकालते हैं, लेकिन कराची से लोग नहीं जाते दूसरे सूबों में। तो रोटी कपड़ा मकान हमारा नारा है और कराची के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह जो तरक्याती जो हमें वसाइल मिलते हैं उसमें हम कोशिश करते हैं कि यहाँ मेयर को भी बजट दें या डिप्टी मेयर को भी बजट दें, और दीगर जो एम पी ए जिसका बजट कराची के अंदर अगर अगर किसी एम पी ए का नौ लाख रुपया है तो लड़काने का बजट भी नौ लाख रुपये हम उनको भी अपने साथ लेके चलते हैं।
okay. लेकिन नईम साहब, लोगों का मानना ये है ना कि आप लोग जो काम करते हो बेसिकली सिंध के लिए, गांव के लिए ज़्यादा काम कर रहे होते हैं। जब इतने टाइम से एक चीज़ आपके हाथ में है, अथॉरिटीज़ हैं आपके पास, तो आप लोग क्यों नहीं कराची के लिए काम कर रहे हैं? कराची की सड़कें इतनी ख़राब हैं, लोग इतना रो रहे होते हैं, घर टूट गए लोगों के इतने। तो चलो अभी फॉर एग्जांपल तीन साल हम भी देखें, सिचुएशन हमने भी देखा, तीन सालों में काफ़ी चीज़ें चेंज हुई जब इमरान खान साहब की हुई Government आई, लेकिन उससे पहले तो कुछ और सिस्टम था। उससे पहले आपकी पार्टी ने क्यों कुछ नहीं किया कराची के लिए, गांव के लिए? तो यही तो लोग बोलते हैं कि इनका तो इनके तो वोट्स आते हैं, सिंध से वोट मिल जाता है इनको, और हाँ, हमेशा से सिंध इनका ही रहा है, कराची के लिए तो ये काम ही नहीं करते।
देखिए ऐसा नहीं रहा। देखें अगर माजी कराची का अगर आप उठाएंगी ना, कराची के अंदर आप भी इस कराची की वोटर होंगी और मैं भी वोटर इस कराची से ही हूँ।
हम्म। हम्म।
दो हज़ार तेरह से पहले मुझे पता है कि जब मैं वोट डालने जाता था तो मुझे कहते थे अवान साहब आपका वोट डल गया है। <laughs> तो यहाँ इस कराची के अंदर वोट ऐसे, यहाँ पर election ऐसे कराए जाते थे।
ये कराची शहर था। इस कराची के अंदर बात यह कि जो लसानियत की सियासत थी, यहाँ इस कराची में ज़ुबान बोलने वालों की जो सियासत थी, रंग नस्ल की जो सियासत थी, आप भी आपके इल्म के अंदर भी सारी चीज़ें। कराची के अंदर होता ये कि कराची की अगर एम पी की तादाद चालीस है ना, तो अक्सरियत जो रही कराची के अंदर उस पार्टी की रही जो पार्टी कहती थी कि आपका वोट पड़ गया है, अब नहीं मवान साहब आपकी ज़रूरत नहीं है, मतलब मुर्दों के भी वोट भी पड़ते थे। इसी कराची के अंदर बात यह है कि फ़ितरे की पर्ची पारसी को भी जाती थी, इसी कराची के अंदर क्रिश्चियन को भी फितरे की पर्ची जाती थी कि आपने भी देना है।
एम क्यू एम की आई थी।
मैं बिल्कुल बिल्कुल ऐसी बात है, रिकॉर्ड पर ये सारी चीज़ें। इसी कराची के अंदर बात यह कि अगर बात हो रही है कराची की, तो इसी कराची के अंदर जब अस्सी अस्सी माओं की कोकें एक दिन में जब उजड़ जाती थी, जब यहाँ एक मिस कॉल के ऊपर कराची टर्न डाउन हो जाता था, ये सब कुछ कराची में क्यों था? आप निकले कराची से बाहर, नूरियाबाद से आगे बताएं कितनी टारगेट किलिंग थी, नूरियाबाद से आगे बताएं कितनी खालें छीनी जाती थी, नूरियाबाद से आगे बताएं कितने लोग अगवा होते थे, ये कराची में क्यों था? और कराची के अंदर मैं अगर बात करूँ, कराची के अंदर कराची को बेसिकली उस जमात ने यरगमाल किया हुआ था, उसने बेबस किया हुआ था, कराची के ताजरों को बेबस किया हुआ था। कराची का जो कराची से निकला हुआ जो फंड था वो नाइन ज़ीरो का किचन इस कराची से चलता था। अगर मैं एम डी ए की बात करूँ, के डी ए की बात करूँ, एस बी सी की बात करूँ, वाटर बोर्ड की बात करूँ, उस कराची के अंदर उसका कंट्रोल था। और कराची में कंट्रोल होने के साथ अगर 40 एम पी ए इस, इस कराची के अंदर है ना, तो छत्तीस छत्तीस एम पी उस जमात के थे। अगर कराची का डिप्टी मेयर आता था तो वो इस कराची के अंदर उस जमात का आता था, मेयर आता था उसका आता था, एम एन ए आता था उसका आता था, गवर्नर आता था उसका आता था। तो कहने का मतलब है कि कराची के अंदर बल्दियाती इलेक्शन 2013 का जो एक्ट है, अगर आप उसको पढ़ लें, जो बल्दियाती एक्ट पास हुआ था, उसमें तमाम इख्तियारात जो थे 2002 के, दो दो हज़ार तेरह के, ये मेयर कराची को दे दिए गए थे। मेयर कराची का काम था कि कराची के अंदर अगर 200 छोटे नाले हैं, तेरह बड़े नाले हैं, उनकी सफाई करना, ये मेयर कराची की जिम्मेदारी थी। कराची के अंदर अगर कराची की कोई स्ट्रीट लाइट्स कोई बंद है तो कराची के अंदर तमाम स्ट्रीट लाइट्स को जो उसको सेट करना था, उसको चला के रखना था, वो मेयर कराची को उसको बाकायदा बजट दिया जाता था। कराची में छोटे पार्क, कराची में बच्चों के खेलने के मैदानात, कराची में ख़वातीन के लिए वॉक करने की वो स्ट्रीट, करा, कराची के वो पार्क, जो कराची के पार्क थे उसको पार्कों को मेंटेन करना वो मेयर कराची की जिम्मेदारी थी, डिप्टी मेयर कराची की जिम्मेदारी थी। वो सिंध हुकूमत में या हमारे किसी एम एन ए या वज़ीर आला की भी वो अथॉरिटी नहीं थी। कराची के अंदर जो बागात थे, अगर आप शाहरा फैसल के सेंटर में आप देखें, एक रो चल रही होती है उसमें आपके बागात, तो कराची के अंदर जितने भी दरख्त हैं, कराची के अंदर फूल हैं, कराची के अंदर जो बागात हैं, ये मेयर कराची की थी।
हाँ।
कराची के रोड बनाना, कराची के अंडर बाईपास बनाना, ये मेयर कराची की जिम्मेदारी थी। कराची के कब्रिस्तान से लेकर कराची के अंदर बात ये कि मैदानात तक उस पार्टी के अंदर उसके मेयर की जिम्मेदारी थी कि जो कि चार साल रहा और आखिर में पेपर उड़ा के चला गया, मुझे अख्तियार दे दिए, तो तुमने चार साल मज़े क्यों लिए भाई, तुम पहले साल छोड़ते अख्तियार नहीं थे।
आपने ना कराची के अंदर बड़े बड़े प्लाजों से जो होर्डिंग से आपने कमाया, नहीं आपने ऑडिट नहीं, सिंध हुकूमत चीखती रही कि हमें ऑडिट दें। कराची के अंदर आपने पार्किंग नहीं छोड़ी, जो पार्किंग से आपने पैसा जो कमाया वसीम अख्तर ने बताया कराची को कि वो पैसा कहाँ चला गया। कराची के अंदर छः डिस्ट्रिक्ट थे, कराची के चार डिस्ट्रिक्टों के चेयरमैन एम के एम के थे, दो डिस्ट्रिक्टों के चेयरमैन जो है वो आपके पीपल्स पार्टी के थे। कराची से कचरा उठाने तक की जिम्मेदारी उस मेयर कराची की थी। अगर जिम्मेदारी अगर मेयर कराची की थी तो आप और हमसे कराची वाले सवाल नहीं कर सकते। कराची वाले जानते हैं कि जिम्मेदारी किसकी थी और कौन करेगा ये कराची की क्लीन। लेकिन 2018 के अंदर कराची आज़ाद हुआ, कराची को कराची वालों को हक मिला। कराची वालों से गलती हुई कि बात ये है कि वो मदीने की रियासत के दावेदार जो थे, कराची को जो इन्होंने एक करोड़ नौकरियां, पचास लाख पाकिस्तान को मकानात देने थे, गवर्नर हाउस गिराने थे, उनको लाइब्रेरियाँ बनाना था, पीएम हाउस को गिराना था, उसको यूनिवर्सिटी बनानी थी, आईएमएफ के पास नहीं जाना था, खुदकुशी करनी थी, और जो है वो कराची को एक ग्यारह सौ अरब देने थे, एक सौ बारह अरब देने थे।
एग्जैक्टली।
कराची ने शायद गलती से उनको वोट दे दिया, हम तो नहीं कहते वोट मिला, उनको लेकर आ गए आरडीए सिस्टम बंद करके।
हम्म।
कराची पहली दफ़ा आज़ाद हुआ, एम के एम को वोट ना दे के साबित किया कि एम के एम की ज़रूरत नहीं, हम तहरीक इंसाफ को वोट देंगे। लेकिन तहरीक इंसाफ ने क्या किया, एम के एम को बाहर किया कराची ने, तहरीक इंसाफ ने उनको गले से अपने लगा के हाथ मिला के कहा आप हमारे नफीस भाई हो, उनको नफीस बना दिया जिनको कल तक वो टारगेट किलिंग कहते थे, टारगेट किलर कहते थे, उनको नफीस बना के अपने साथ इन करा दिया कराची के अंदर।
ये ये मैं हाँ। हम्म।
कहने का मतलब ये है कि आप हमसे सवाल आपका बनता है, आप सवाल करें, लेकिन कराची के अवाम को, कराची से लेकर कश्मीर तक के अवाम को, गिलगित तक के अवाम को ये बात पता होनी चाहिए।
हम्म।
हमारा काम है कि कराची के लोगों को बताएं किसके क्या अख्तियार थे, किसके पास क्या वजारतें रही हैं, कराची के पास क्या अथॉरिटीज़ थी।
क्या अथॉरिटीज है। हम्म।
जो हमारे पास अथॉरिटीज़ थी, हम कोशिश करते थे कि अपने वसाइल में रह के वो अपनी जिम्मेदारियाँ अदा करें और करते रहें, और आगे भी इंशाअल्लाह ताला करते रहेंगे।
अभी अभी भी कर रहे हैं, आपकी बात से मैं एग्री हूँ, माशाल्लाह मैं उनके स्टेटस देखती हूँ, मुर्तज़ा वहाब साहब के अच्छा काम कर रहे हैं। आ, उन्होंने काफ़ी नई चीज़ें निकाली कराची में, एम्बुलेंस निकाले, बसेस बेसिकली ये नवाज शरीफ का किया हुआ था प्रोसेस पूरा आप लोगों ने किया, लेकिन क्रेडिट दिया जाता है इमरान खान साहब को। तो नईम साहब मुझे ये बताएं कि अभी जैसे फ़िलहाल नया पाकिस्तान बना, ख़त्म भी हो गया, तो उसमें क्या चेंजेस आपको लगी कि यार बहुत गलत हुआ और ये होना नहीं चाहिए था?
इसमें जो चीज़ मेन जो चीज़ थी वो चीज़ ये थी कि इलेक्शन से पहले हम भी खौफजदा थे कि सुनामी आएगा और भाग ले जाएगा।
हम्म। हाँ।
2018 में सुनामी आया, सिर्फ फ़र्क इतना ही हुआ कि उसमें जिनको इन्होंने टिकट दिए ना, जितने भी इनके M N M P A थे, नाइन्टी परसेंट वो थे। सुनामी का पानी लोटों ने भरा और लोटों से सुनामी का पानी भर के इस मुल्क को आवाज़ लगा दी मदीने की रियासत।
ओके।
और मदीने की रियासत बनाते बनाते इस मुल्क के साथ वो करके गए वज़ीर आज़म साहब, चाइना जाएँ तो कहें मैं चाइना जैसा मुल्क बनाऊँगा।
आपके जो है वो सऊदी अरब जाएँ तो सऊदी अरब में मदीने की रियासत बनाऊंगा, तुर्की जाएँ तो कहते थे मैं वहाँ का यहाँ ला लेकर आऊँगा। पता नहीं इस मुल्क का जो बगाल किया और जो आई आई करते थे ना, आई आई पी टी I, और जो आवाम की इन्होंने हुई हुई निकाली ना इन साढ़े तीन सालों के अंदर, आज उसी का तसलसल लेके बात की कि आज आज पाकिस्तान से इनके पास से हुकूमत चली गई, लेकिन जो बारूदी सुरंगें बकौल इनके चपड़ासी न रखने वाला वज़ीर वज़ीर जो वज़ीर दाखिला बनाया था, खुद उसने मुँह से एक्सेप्ट किया कि इमरान खान को चार महीने पहले पता लग गया था वो जा रहा है और वो सरुंद बारूदी सुरंगें बिछा के गए इनके लिए। तो समझ ये लें कि आपने अपनी सियासत के लिए आपने आवाम को बारूदी सुरंगों के आगे बिछा दिया।
ओके।
अब आप आईएमएफ के साथ जो मायदा करके गए, जो आपने उनके साथ एग्रीमेंट किए, जो उनके साथ आपने मायदे किए, वो मैं समझता हूँ कि आवाम के सामने आने चाहिए। खुद इनके जो है वज़ीर फाइनेंस मिनिस्टर ने ये बात एक्सेप्ट की नवंबर के अंदर, रिकॉर्ड पर वीडियो कि फाइनेंस मिनिस्टर ने कहा कि इनका टारगेट जो था, था इकोनॉमी था ही नहीं। मैं जब मैंने आके जाके फाइनेंस मिनिस्टर की जब जिम्मेदारी अदा की तो मुझे तो लगा ही नहीं कि ये फाइनेंस की तरफ या मईशत की तरफ इनका कोई फोकस है। खुद उसने एक्सेप्ट किया कि मुबारक हो कौम को कि हमारा आईएमएफ के साथ छः सौ मिलियन डॉलर का मायदा हो गया है, एक सौ मिलियन मिल गया, लेकिन बदकिस्मती ये कि हमें आठ रुपया हर महीने पेट्रोल बनाना पड़ेगा। ये वजीर वजीर फाइनेंस इनका मिनिस्टर था शौकत अजीज़, जो नवंबर में एक्सेप्ट करके गया था। अब आठ रुपये से लेकर आज जून में आप नोट करें कितने रुपए बनते हैं, दो सौ सत्तर रुपये पे ये पेट्रोल ये एग्रीमेंट करके गए आईएमएफ के साथ।
बट इमरान खान साहब का तो ये कहना है ना, अगर आप इनके अभी जलसे देखें तो अवाम तो अभी भी सपोर्ट कर रही है इनको, और इमरान खान साहब ये कहते हैं कि सब चोर हैं और मैं ये ख़त्म कर रहा था, अभी भी मुझे आगे और टाइम चाहिए था मस्जिद, लेकिन इन्होंने मुझे काम करने का मौका नहीं दिया।
देखिए, वज़ीर आज़म जब पार्लियामेंट में हल्फ लेता है ना तो हल्फ की पासदारी रखनी होती है। हल्फ इसलिए नहीं लेता, हल्फ इसलिए लेता है कि मैं पार्लियामेंट की बालादस्ती रूल ऑफ लॉ पर यकीन रखता हूँ, इस मुल्क की मैं खिदमत करूँगा, इस मुल्क को बेहतरीन मंसूबे दूंगा, इस मुल्क को मैं आगे लेके जाऊँगा, दुनिया के साथ ताल्लुकात बेहतर करूँगा।
हम्म।
ये मेरा ऑब्जेक्टिव रहा, ये मेरा मिशन है। इसलिए हल्फ नहीं लेता, मैं तुझे छोड़ूंगा नहीं, तुम्हारी टीमें उतारूंगा, तुम्हारे मेसी उतारूंगा। साढ़े तीन साल में तो ये किया ना, इस साढ़े तीन साल में जो मंसूबे इस मुल्क को दिए, कभी आके अंडों की बातें करता था, कभी आके कट्टों की बातें करता था, कभी आके डब्ल्यू सी की बातें करता था, कभी कहता था भंग हम काश्त करेंगे, इस मुल्क को तरक्की दिलाएंगे, और आखिर में तो जैतून का मंसूबा दे के गया था इस मुल्क को, जैतून के तेल से मुल्क की मईशत ठीक होगी। तो अंडे, मुर्गियाँ, कट्टे, डब्ल्यू सियाँ, जैतून, भंग, इसके अलावा इस मुल्क को जो वादे किए, करोड़ नौकरियाँ, कहाँ है वो सब चीज़ें? आप जब अपने मिशन से हट जाते हैं, आप अपनी जिम्मेदारी से कायल हो जाते हैं, तो फिर आप क्या एक्सपेक्ट करते हैं कि मुल्क तरक्की करेगा? हमने जो मुल्क दो हज़ार अठारह में इनके हवाले किया था, इस पूरी दुनिया के अंदर एक रवाज है, आप जाएं गूगल पे सर्च करें, किसी मुल्क की इकोनॉमी और पॉपुलेशन चेक करनी हो तो जाके डालें उस मुल्क की इकोनॉमी जीडीपी रेट, आपको उसकी जीडीपी रेट से अंदाज़ा हो जाएगा मुल्क कितनी तरक्की पर है। हमने पाँच इशारिया आठ जीडीपी रेट।
अच्छा नहीं साहब, मैं मैं यहाँ लूँगी छोटा सा ब्रेक, यहीं से कंटिन्यू करते हैं। तो जी नाज़रीन, मिलते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद।
वेलकम बैक नाजरीन, और आप देख रहे हैं आपका अपना show chit chat with Nisha Khan और मेरे साथ मौजूद हैं नईम अवान, पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा हैं और इनसे अच्छी कन्वर्सेशन चल रही है पाकिस्तान के ऊपर। तो जी नईम साहब, वहीं से कंटिन्यू करें जहाँ से आप बात कर रहे थे।
देखिए, वज़ीर आज़म मैंने आज ये किया कि अगर हल्फ लेता है तो हल्फ की पासदारी करता है, ना कि इसलिए हल्फ लेता है कि मैं इनकी टीवियाँ इनके एसी उतारूंगा और डीजल, मतलब क्या ये इन्होंने ये कल्चर मुतारफ़ कराया है इस पाकिस्तान के अंदर।
हम्म नेम्स रख दिए ना।
और मैं आपको बताऊं, इतना बेड इन्होंने कल्चर मुतारफ़ करा लिया है कि आज सियासत से लोगों को थोड़ा सा लोग अवॉइड करते हैं।
<laughs>
आज लोगों को पॉलिटिशियन अच्छे नहीं लगते। ठीक है, इमरान खान इमरान खान हीरो था, हम भी इस बात को एक्सेप्ट करते हैं, लेकिन 1992 का, हालांकि 1992 के अंदर भी इसकी कोई प्रोग्रेस बहुत अच्छी नहीं थी वर्ल्ड कप के अंदर, लेकिन भारत कप्तान था, क्रेडिट इसने लिया।
बिल्कुल।
लेकिन साढ़े तीन साल बाद जो जीडीपी रेट पाँच इशारिया आठ हमने दिया, ज़ीरो पे ले गया ये आदमी। अगर आज ज़ीरो पे लेके चला गया तो फिर क्रेडिट इस कप्तान को मिलना चाहिए, बजाय इनके एम एन ओ को। ये कहता जी मेरे एम एन ओ ने की प्रोग्रेस अच्छी नहीं रही, मेरे एम पी ओ की प्रोग्रेस अच्छी नहीं रही। आपने दावा किया था आपके बाद दो सौ हमारे माशियात थे।
बेसिकली ये ख़ानदानी सियासतदान भी नहीं कहलाते ना, क्रिकेटर थे और अचानक चीज़ सियासत पे आ गए तो थोड़ा सा वो भी हो गए, कंफ्यूज हो गए, संभाला नहीं गया हो सकता है मे बी, क्योंकि मैंने जो देखा है इनकी सियासत जो मैंने तीन सालों में देखी बहुत डिफरेंट आया, महंगाई से लेके हर चीज़ों में डिफरेंट आया है। इससे पहले आप अगर हमारी जो जितनी भी Government रही है नॉर्मल था बट चल रहा था सिस्टम, लेकिन इनका इनको अभी भी आवाम सपोर्ट कर रही है। आपने देखा होगा जैसे इनके मैं जलसे देखती हूँ तो काफ़ी आवाम इनको अभी भी सपोर्ट करती है कि लोगों का मानना ये कि इनको टाइम नहीं दिया गया, थोड़ा और टाइम देना चाहिए था।
देखिए, जो दिवालिया निकालना था साढ़े तीन साल में निकल चुका था दिवालिया। और सूरत हाल ये है कि जो हालात,
तो इन ये इनका मानना तो ये कि मैं जो लोग ख़राब करके पहले वाले गए हैं उनको मैंने सुधारना है। इनका पॉइंट ऑफ व्यू ये था ना कहने का कि इन्होंने बहुत सारी चीज़ें जो पहले की Government रही है वो ख़राब करके गई है, उनको संभालने में भी टाइम लगता है।
देखिए, अगर साढ़े तीन साल बाद अगर आप ये कहें कि इनको छः महीने और मिल जाते, पहले तो हमने मईशत बचानी थी, इस मुल्क की बात ये है कि बागडोर संभालनी थी। ऐसा वक्त इस शख्स ने खड़ा कर दिया था कि मैं आपको बताऊँ, अब बात यह कि ईमान बचाने का वक्त आ गया था। जो हालात इसने पैदा कर दिए थे सऊदी अरब के अंदर, आपने देखा जो जो कुछ किया इन्होंने सऊदी अरब में, मस्जिद नबी में जो कुछ किया, चार सौ मंदिरों का मंदिर बनाने के आर्डिनेंस मैंने नहीं पास किए थे, इमरान खान ने पास किए थे।
अच्छा,
करतारपुर बॉर्डर खोल करके उनको जितनी सब्सिडियाँ इस शख्स ने दी, सिखों को सब्सिडियाँ इतनी दी, उनका बात ये कि करतारपुर इंडिया से आने का तमाम किराया माफ़, उनके वीज़ा फ़ीस फ्री, उनकी अकोमोडेशन फूड फ्री। अब मुझे बताएं आप और हम जिसमें सब्सिडी हमें चाहिए, हमें चाहिए हज उम्रे पे सब्सिडी आपने ख़त्म कर दी थी। जो उम्र है डेढ़ लाख का होता था, आप मुझे बताएं चार चार लाख में लोगों ने किया।
हम्म, चार लाख का आज नौ लाख।
आपने हज उम्रे से सब्सिडी ख़त्म की, आपने सिखों को सब्सिडी दे दी, आपने उन लोगों को सब्सिडी दी थी।
हम्म,
जबकि बात यह है कि आइन हमारा कानून ये कहता है जितने मंदिर बने हुए हैं आप इन्हीं की टेक कवर करें, इनका ख्याल रखें, जो इनके साथ जो इनके लाजमी सी बात है उनको जो यहाँ जो हमारा दीन कहता है, हमारा islam कहता है कि किसी के मज़हब को ना छेड़ो, वो अपने मज़हब के अंदर खुश रहें। लेकिन बात ये कि आपने आके 400 मंदिरों के आर्डिनेंस निकाल के और सूरत हाल ये कि आपने पूरी दुनिया के अंदर आवाज़ लगा दी कि कायदियानियों के लिए जितने आपने रास्ते हमवार करने की कोशिश की, ये जो इलेक्ट्रॉनिक मशीन ये मुतारफ़ साहब ने कराई थी ओवरसीज़ जो जो पाकिस्तानियों को उन्होंने नाम दिया कि ओवरसीज़ पाकिस्तानी वोट देकर आए, ये ओवरसीज़ पाकिस्तानी नहीं थे, ये वो कायदियानी थे जिनको हमने निकाल दिया था। उन कायदियानियों को एक्सेस देने के लिए नवाब साहब ने हमवार जो है कर दी थी।
ओके।
और मैं आपको बताऊँ, जैसा भी था मुल्क, चौहत्तर साल से इतनी जुर्रत नहीं थी इंडिया के अंदर कि कश्मीर को अपने कंट्रोल में कर लेता, आर्टिकल आर्टिकल 370 रिवोक करके। इतना बेबस वज़ीर आज़म, बेसलेस वज़ीर आज़म कि अपने हाथों से उठा के मोदी को मिस कॉलें देकर उठा के कश्मीर उनकी झोली में डाल दिया। पूरी कौम को आधा घंटे आ जाए, लाल बत्ती पे एक पाँव पे खड़े हो जाए, सारे पाकिस्तान से बाहर निकल के आ जाओ, मैं अक़वाम मुत्तहिदा में जाके बात करूँगा। सूरत हाल ये कि आपका स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान आज आपने इमरान खान ने आपके आईएमएफ के वाले गिरवी रखवा दिया, जमा करा दिया है। अब आपकी जो रियासत है वो अगर Government तनख्वाहें भी बढ़ाएगी तो पहले आईएमएफ से पूछेगी, अगर आपके पेंशन होल्डर की पेंशन बढ़ाएगी तो पहले आईएमएफ से पूछेगी। तो मतलब ये है कि वो पार्लियामेंट की जो बालादस्ती थी, पार्लियामेंट का रवाज ख़त्म। जितने आर्डिनेंस, सदारती आर्डिनेंस जो है वो इमरान खान ने जारी किए, कभी तो आर्मी चीफ को एक्सटेंशन करने के अंदर, कभी चजीरों के अंदर डाका मारना है तो सदारती आर्डिनेंस 300 पर सदारती आर्डिनेंस निकाले। तो इस पार्लियामेंट की ज़रूरत क्या थी? इस पार्लियामेंट को बंद करने की ज़रूरत थी। इसी पार्लियामेंट को अब लानते बेचते थे तो फिर पार्लियामेंट को बंद करते, बनी गाला को पार्लियामेंट बनाते। तो मैं समझता ही हूँ कि आपकी बात में बिल्कुल दो राय नहीं है इसमें, कि आपने बिल्कुल समझ गई कि एक आदमी क्रिकेटर था, उस सियासत में आ गया।
हम्म।
सियासत में जो आदमी सियासत में होता है वो सियासत कर सकता है, जो आदमी क्रिकेटर है वो क्रिकेट बेहतर कर सकता है।
क्योंकि इन्होंने कभी सियासत की नहीं ना आई थिंक।
नहीं कि आज उसका वजन कौन उठा रहा है, आज आप वजन उठा रही हैं, आज निकलें बाहर, आज आपको 500 से 700 रुपये घी किलो मिल रहा है।
लेकिन लेकिन नईम साहब, मेरे आप ये भी तो देखें ना, अभी भी आवाम साथ खड़ी हुई है ना। पॉइंट ऑफ व्यू ये जलसों में आप देखो तो इतनी आवाम है कि आपकी सोच होगी, सपोर्ट अभी भी कर रहे हैं लोग।
देखिए देखिए मैं एक बात बताऊं, ये मुल्क जो है, अगर इस मुल्क के अंदर अगर तेईस करोड़ लोग हैं और इमरान खान ये कहे कि मैं इस्लामाबाद में आज़ादी मार्च करने आ रहा हूँ और आज़ादी मार्च के लिए कौम को बताया पूरी दुनिया को मेरे साथ बीस लाख लोग होंगे। कितने? बीस लाख।
हम्म।
आप बीस हज़ार बंदा भी ना ला सकें इस्लामाबाद, और छः बजे वो जो बंदे आपके साथ आए दो चार पाँच हज़ार उनको छोड़ के आप भाग जाएं। This is a politician, this is आप अपना सियासतदान। क्या इसको आप लीडर कहेंगी? आप छः बजे पूरी दुनिया पूरे पाकिस्तान से लोग इकट्ठे करें और छः बजे खुद भाग जाएं पेशावर और बेचारे रोड पे दर बदर हैं। फिर मुझे बताएं कि नो मोर या फिर जो है वो मैंने कॉम्प्रोमाइज़ नहीं किया अमेरिका के साथ। चलो आप, आपका अपना बयानी है। ये मुझे बताएं जिनको आपने इकट्ठा किया इस्लामाबाद में के अंदर, इन दरख्तों का क्या कसूर था? आपने उठा के दरख्तों को आग लगवा दी, आपने उठा के पुलिस की मोबाइलों पे आपने पथराव कराया, आपकी गाड़ियों से असले बरामद हुए, आपके दफ्तरों से असले बरामद हुए। तो ये क्या मजाक था इस मुल्क में? तो बीस करोड़ का नारा लगाने वाला पाँच हज़ार बंदा भी नहीं लाया। आप कहें कि लोग होते हैं इसके जलसे में। हाँ, कभी आपने देखा होगा कहीं हीरो कहीं आ जाए, फिल्मी अदाकार कहीं आ जाए, वैसे ही रश लग जाता है। तो बात यह है कि वो किसी टाइम का हीरो तो था ना, तो लोग हीरो को देखने के लिए लोग आ जाते हैं।
ओके ओके
शायद मेरा ख्याल है वो तादाद इकट्ठी होती हो तो हो, लेकिन इसके अपने लोग भी इसको छोड़ के जाना शुरू कर दिया उन लोगों ने।
ओके ओके चलें ठीक है। और क्या हॉबीज इसके अलावा क्या करते हैं? फ्री फ्री टाइम तो I think नहीं मिलता होगा।
नहीं, बड़ा मुश्किल हो जाता है।
How is manage?
और पहले तो चलो ज़िम्मेदारियाँ कम थी, रिस्पॉन्सिबिलिटियाँ कम थी, फैमिली को, रिलेटिव को, फैमिलीज़ के अंदर कोई तकरीबात हो तो आना जाना आ, हो जाता था। लेकिन अब तो घर वालों ने भी चाबी दे दी है घर की, आओ तो ताला लगा के अंदर आ, खोल के आ जाना, जब जाओ तो ताला जो है वो खोल के चले जाना। क्योंकि सियासत में आने के बाद फिर आपका टाइम आपका अपना नहीं रहता, फिर आप जो है वो किसी और की मलकियत होते हैं, आप इस मुल्क की असासे, आप आप खुद असासा बन चुके होते हैं।
Okay.
इतने मामलात होते हैं कि अब मैं यहाँ से लाजमी सी बात है आज से प्रोग्राम करूँगा, कहीं और शो में जाना है, वहाँ शो करूँगा। अभी बल्दियाती इलेक्शन चल रहे हैं, अभी बल्दियाती इलेक्शन से निकलेंगी, जनरल इलेक्शन आ जाएंगे, उस पर काम करना है। फिर अपने हल्के के अंदर मैं ख़ुद भी इलेक्शन लड़ा हूँ। अब लाजमी सी बात है लोग वहाँ भी इंतज़ार करते हैं, उनके साथ भी बैठना होता है, उनकी परेशानी भी देखनी होती है।
So difficult routines
हाँ, कभी किसी के अस्पताल के इश्यूज़ हैं, कितनी कॉल्स इस दरमियान आ चुकी होंगी, कभी किसी के जो है वो गैस का प्रॉब्लम है, किसी का बिजली का बिल का इशू है। तो सारा दिन आपकी जो ज़िंदगी होती है वो आपने वक्फ कर दी होती है कि अवाम के लिए। तो इतना वक्त नहीं होता कि आप अपनी फैमिली को, अपने अहल अयाल को या अपने हल्का बाप को या अपने रिलेटिव को टाइम दे सकें। लेकिन बहरहाल जितनी कोशिश हम कर सकते हैं उतनी कोशिश करते हैं कि मैनेज कर सकें लाइफ को बेहतर तरीके से।
manage करते हैं। तो फैमिली को टाइम भी नहीं दे पाते हैं, बिल्कुल भी नहीं, संडे वनडे को भी नहीं कोई।
बड़ा मुश्किल हो जाता है। बिल्कुल संडे को तो बिल्कुल टाइम नहीं होता।
तो अपन अपने लिए कैसे टाइम निकालते हैं फिर?
अपने लिए बस ऐसे टाइम निकलता है, फ़ौरन कपड़े पहने। अभी भी मेरी गाड़ी में तीन चार सूट स्टैंड बाय होंगे, दो तीन शूज़ स्टैंड बाय होंगे, और जो दीगर लवाजमात, जो ख़वातीन का तो खैर मेकअप होता है, हमारा तो मेकअप नहीं है, हमारे तो बहुत हुआ तो वो लवाजमात जो जो मर्दों के लिए होता है वो गाड़ी में स्टैंड बाय होता है।
ओके। <laughs> बदनाम किया हुआ आपने हम लोगों को।
तो कभी तो ऐसा भी होता है कि आप समझ लें दो दो दिन तक घर नहीं आना होता, कभी ऐसा भी होता है कि तीन तीन दिन तक, लेकिन बड़ा टाइम जो है वो निकल जाता है लोगों के साथ उठना बैठना।
ओके, डिफिकल्ट होता है।
लेकिन बात यह है कि जब आपका मिशन की जोर हो, कहीं आपने आगे बढ़ना हो, तो फिर चीज़ें जो है वो आपको अपने आप की मैं मारनी पड़ती है। दुनिया को अगर आपने जीतना है, अगर आपने दुनिया में आगे जाना है, तो अल्लाह पाक को आज़ी पसंद है। आप झुक जाओ, बड़े बड़े पहाड़ चढ़ने, सत करने, झुकेंगे तो मेरा ख्याल है आपको कामयाबी मिलेगी, तभी आपको कामयाबी मैं आ जाती है।
एग्जैक्टली
फिर अल्लाह पाक कहता है साइड पे कर दो, तो मैं इंसान में नहीं होनी चाहिए।
एग्जैक्टली।
कोशिश रहती है, बहरहाल कोई नाराज़गी नहीं है ना फैमिली की ना रिलेटिव की, वो भी चीज़ों को समझते हैं।
हम्म। ओके, ट्रैवलिंग का शौक है, ट्रैवलिंग वगैरह करते हैं
सारा दिन ही ट्रैवलिंग में होते हैं।
ऐसे आउट ऑफ कंट्री लाइक?
हाँ पिछले दो तीन साल से बड़ा मुश्किल हो गया, लेकिन आठ साल से, दस साल से एक रूटीन थी कोविड की वजह से।
वो कोविड के वजह से।
मेरी कोशिश ये रही कि Ramazan का जो महीना होता है, अपनी फैमिली के साथ मैं उम्रे पे जाऊँ और पूरा मत में अल्हम्दुलिल्लाह खाना काबा या मस्जिद नबी में होता हूँ और पूरा टाइम उनको देता हूँ फैमिली के अंदर, जो मेरे फैमिली मेम्बरान हैं, सबको साथ अटैच हो गए।
अच्छा। माशाल्लाह।
लेकिन कोरोना के अंदर बात ये कि अल्लाह ने कहा था क़यामत से पहले मैं तोबा के दरवाज़े बंद करूँगा तो ये अल्लाह पाक ने हमें इंडिकेशन दिया था और आपने देखा कि इसको कहते हैं तोबा। खाना का, खाना काबा बंद, मस्जिद नबी बंद, जहाँ हिंदू पूजा करता है मंदिर में जाके वो भी बंद तो जहाँ चर्च के अंदर जाके अगर कोई क्रिश्चियन जाके वहाँ इबादत करता है तो वो भी बंद, मदरसे बंद, मस्जिदें बंद, अल्लाह पाक ने सब बंद कर दिया। तो हमें मेरा ख्याल है तोबा करने की ज़रूरत है, इससे पहले कि अल्लाह पाक मज़ीद नाराज़ हो।
Okay thank you so much आपने टाइम निकाला मेरे शो के लिए।
Welcome, thank you,
Nice to telling with you बहुत अच्छा लगा आपसे कन्वर्सेशन करके। इंशाल्लाह फिर मुलाकात होगी किसी नए शो पे।
इंशाअल्लाह।
तो जी नाज़रीन, आज हमारे साथ मौजूद थे नईम अवान। इंशाल्लाह फिर मुलाकात होगी एक नए शो के साथ, एक नए गेस्ट के साथ। उस वक्त तक के लिए अल्लाह हाफिज़।